हेलो फ्रेंड्स रादे रादे कैसे हूँ आप सब आसा करती हूँ। आप सब बहुत अच्छे होगे। आज दिन है संडे और आज के ब्लॉग का स्टार्ट हम अपने चाहे से करते हूँ। यहां मैंने चाय टोची एक बार नगे लिया है दुबारा के लिए चाय कर रहे हो और मैं इस कुकर से इतना ज्यादा परिशान हो गई हो और आज खाने में बनाओंगी मैं दाल, रोटी और भिंडी की भुजिया सब्जी तो यही नास्ता हो जाएगा और अगर दोपैर में भूख लगेगा लंच के लिए मैं बाद में चावल को चड़ा दूँगे और सब्जी मैं यहां पर बिल्कुल सिंपल वाली भुजिया सब फ़िज बना रही हूँ बिल्डी की और आप लोग और है भिल्डी कि सब्जी यह हमेशा भिल्डी कि सब्जी बनाती है तो ऐसा नहीं है जैसे आलोग यहां पैपने भीन्डी फड्ली बीन्स कुर्णू अप्सणू कुन्रु यही सब सब्जी ज μबसता है तो इसलिए हरी स मैंने चावल को भी चड़ा दिया क्योंकि दो पहर में फिर बनाने का जंजट नहीं रहेगा तो मेरा दो पहर का टाइम बच जाएगा तो मैं यहां राइस कुकर में चावल को भी चड़ा दियो उसके साथ मैंने आटे को भी गूत लिया है आटे को गूत के रोटी भी सेख ल वाला आगर कुकर होता तो उसमें समझ में आता कि मतलब रबड का प्रॉबलम है या सीटी का प्रॉबलम इसमें तो मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता फर्स टाइम मैंने ये वाला कुकर यूज किया है तो आप देख सकते हैं पर मेरी सबजी भी बन चुकी है और अब ये पूड़ा खाना वं जा रहा है चावल भी बन जा रहा है चाय भी बन जा रहा है सब्ले महों जा रहा है दाल बंकूरा सब्लों तूछा को भी बना लोंगे जो एक कह personnage के ना दाल कलने वाला नहीं है तो यहाँ तो यहाँ पर मैं फटा फट रोति मेरा बन चुका है केवल रोटी इस देख रहा है अभी लास्ट यह बचा है और जितने देर मैंने रोटी बनाई ना उतना पूरा टाइम मुझे दाल बरने में लग गया तो फाइनली दाल मेरा बन चुका है अब मैं इसको तड़के लगा दोंगे सिंपल सा करी पता और राई जीरा और हिंका तड़का लगाओंगी थोड़ा सा फ्लेवर टेस्ट हो जाता है दाल का थोड़ा सांबर का टेस्ट आने लगता दाल में कि उसके बाद टुरन मैंने सबजी को खाली किया दाल को खाली किया मतलब जो भी बढ़तन था तुरन खाली करके मैं गैस को साफ कर लेतीiousaw के सामने जो टाइलस लगाए our उसको भी मैं को झाल कि छीटे जाते हैं तो बहुत जादा नहीं और सबस्काइब होुई की जा तो गटीनosition दर्था करेंब लेखने प्रिभान के जो सब्सक्रीब w孩emi को सबस्क्राइब बना जाएगा तो उसके बाद मैं एक बार और चाय पी लूँगी तो यहां पर मैं बर्तल को भी दूल ले रही हूं चले लिए और बर्तल दूलने के बाद मुझे धुलने हैं थोड़े से कपड़े हैं और दो दिन का कपड़ा है समझे कि मैंने फ्राइडे और सेटर्डे दो दिन कपड़े नहीं दूले क्योंकि दो दिन मेरी तब्य खराब थी पता नहीं क्यों जुखाम ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा और आज संडे आज भी जुखाम बहुत जादा है लेकिन कल मुझे डैल्सिस के लिए जाना है तो आज का कपड़ा दूलना जादा तीन दिन का मतलब था उसके बाद Friday और Saturday मैंने कोई ब्लागिंग नहीं किया और कैमरे में अल्रेडी इतना जादा वीडियो सूट था ना कि जब तक मैं उसको एडिट नहीं करती वाइस ओवर नहीं करती और अपडेट नहीं करती जब तक मैं दूसरा मतलब वीडियो नहीं बना सकती थ सूट किया और आज संडे ही है तो यहां पर मैं बर्तन को धुले रही हूं बर्तन धुलने के बाद फिर मैं चाइब को पीओंगी तो अभी मैं चाइब आपी के आ गई हूं कमरे में क्योंकि मुझे बेड़ सीट को भी आज चेंज करना है और कल डाइसिस के लिए जाना है तो आज ही मैं यह सब काम कर लूँगी ना तो अच्छा रहा है कि क्योंकि कल का पूरा दिन मेरा हॉस्पीटल में ही चला जाता है तो मुझे घर के काम के लिए विल्कुल टाइम नहीं मिलता है वही सुबह में खाना बनाना जाड़ू पोचा करना इतना ही कर पाते हैं बाक मैं इनके विस्तर का भी मतलब बैडशीट चेंज कर दूगी बाहर के कमरे का और मैंने दोनों कमरे में ब्लू कलर ही बैडशीट डाला हुए है उसके बाद मैं कमरे में जाड़ू लगाने आ गई हूँ और यह जो रैक है ना रैक पे पता नहीं कहा से ड़स्ट आ जाता है तो उसको भी मैं जाड़ू से ही जाड़ ले रही हूँ जितना मतलब साफ हो पाता है बात में बहुत ज्यादा गंदा होगा तो मैं कपड़े को भीगा के पूछ लूगी लेकिन अभी उतना गंदा नहीं है तो थोड़ा सा डस्ट आ गया तो उसको मैं ऐसे ही जाड़ लिय यहां पर मेरा पूछा लग चुका है और मुझे आज बालकनी को भी साफ करना है क्योंकि दो-तीन दिन हो गया है वैसे तो मैं बालकनी पर जब कपड़े धूलती हूँ वासिंग मसीन से तो धूलती ही हूँ पानी डालके ऐसे मैं वाइपर चला देती हूँ लेकिन इधर दो- सब्सक्राइब करने दो-फिर जब मैं घुलती है तो यहां पर जाड़ो लगा ले रही हूँ और आज मैं पोच्छा भी लगातूंगे बालके बैसे जाड़ो पोचा लगाने से थोड़ा सा तो साब्सुत्रा होई जाएगा अगर इसके बाद फिर जब मैं कपड़े धुल तो फिर धूलोंगी बालकनी को तो मैं यहां पर जाड़ू भी लगा ली हूँ अब मैं उसी पोछे से मतलब पोछा भी लगा ले रही हूँ कि कि पोछा का पानी भी उसमें फिनायल वगरा पड़ा हुआ है तो उसी से पूछ देंगे तो जो भी मक्ही वगरा होगा वो सब न पानी उतना नहीं देंगे पता चलेगा मेरा गंबला भी वैसे पड़ा रह जाएगा वलकि और गंदा हो जाएगा तो इसलिए मैं बालकनी को जब भी दूलने के लिए सोचती हूं गंबले वगरा हटा कि वहां मिटी वगरा साफ करने के लिए लेकिन जब पानी का में उसन दिन वाल मतलब मसाज का लिए क्योंकि कल मंडे है कल बाल दूल लेंगे संडे है तो मैंने सोचा कि बाल लगा बाल में ये ऑईल लगा लेकिकि बाल इतना जादा मेरे जड़ा है श्यादा हो रहा है कि कुछ समझ में नहीं आरा क्या करे और यह देखिए इतनी गर् और आप लोग से मुझे एक बात करना था ज़रूरी बात था इसी के लिए मुझे मतलब टाइम नहीं मिल ला था कि थोड़ा सा घर में शांती हो तो मैं बात करूं आपसे हेलो गुड़ आप्टरनून फ्रेंड तो फाइनली है अपी मेरा सारा काम हो चुका है जो भी बड़तर में घर था खाना वाना भी हमने खा लिया है और आज हमें पूजा करना नहीं था इसलिए पूजा तनू ही की है तो सुबह मैंने चाय और ब्रेट का नास्ता करके मैं आता है बुजिया ज्यादा पसंद करते हैं मसाले वाले भी अच्छे लगते मसाले वाले भिंडी की सबजी मैंने अपने चैनल पर शेयर की हुई है तो अगर आपको देखना होगा तो आप देख लीजेगा तबही खाना बनायते और सब लोग हम खाना भी खा चुके है सब लोग खाना खा चुके हैं उसके पापा तो सुबा में ही अपना खानवाना कहा के चले गया ते उसके मैंने कुछ कपड़े थे जो हथ से अध're दूने होते है और आज मैं एक मतलब बहुत अच्छी दोस्त है मेरी यूटूबर है वो भी यूटूबर पे ही मेरी उसे जान पहचान हुई है कल्पना फैमिली ब्लॉक के नाम से उनका चैनल है मैं उन्हें बहुत दिन से फॉलो करती हूं जब मैं मेकप वीडियो डालती थी तभी उनका ही मैसेज आया था कि मतलब नाइश वीडियो करके मैसेज आया था तब से मैंने उनके चैनल पे जाके उनकी इतने भी ब्लॉक्स होते हैं उनको मैं देखती हूं लाइक करती हूं बट बहुत जादा क्लोस ना होने की वज़ग से में बहुत जादा मतलब उनसे बात नहीं करती इधर कुछ दिनों से जब से मैं ब्रॉग बना रही हूं तब से मैं उनको फॉलू कर रही हूं और उनके ब्लॉग में मतलब इतनी जानकारी वाली चीजे होती है वो बाते इतσ़ payments करती है ना लगंतर गैंसरने में हमेंसा कुछ ना कुछ ना कुछ सीख सकते हैं कुछ ना कुछ जानकारी होती है वैसे नॉर्मली घर में सब के बात चीद किया जाता है कुछ ना कुछ दादी नानी से तो ग्यान सब को ही मिलता है लेकिन कल्पना जी जो है ना उनके ब्लॉग में मतलब क्या में बता हूं कुछ ना कुछ जानकारी वाली चीज के लिए जाती हूँ तो वह मतलग पूछ चली थी मुझसे एक बार कि आप हस्पिटर क्यों बार बढ़ जाती हैं तो मैंने बताया कि डियर मेरे दोनों किड्नी डैमेज हो चुकी है मैं अपनी प्रॉब्लम से शेयर किया और मैंने रिक्वेस्ट भी किया कि प्लीज आप अपने चैनल पर मेरे लिए बार बात करिये बोलिये ताकि कुछ मतलब मैं बहुत ज्यादा मेहनत करती हूं लेकिन मेरे सब्स्राइबर नहीं बढ़ रहा है व्यूस नहीं बढ़ रहा है मैं बहुत जादा डिस्टाइब हो जाती हो कि मैं वीडियो को कांटीनियो करूं या छोड़ दू क्योंकि घर के महाल ऐसे है न और अपने फैमिली में ही और बाहर के भी महाल में ऐसा है न कि आजकल यूटूब को बहुत जादा लोग नहीं करते हैं अपने आप लोग अप मतलब हर को यही कहता है कि यह फालतू काम है फालतू टाइम वेस्ट करी है घर की बाते शेयर करी है बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं डिवोटिवेट करते हैं लेकिन फिर भी इंसान अपना काम करते जाता है करते जाता है यह सोचके कि आज नहीं तो कल जरूर मुझे इस पर सफलता मिलेगी, लोगों को मिल रहा है तो मुझे भी मिलेगा, भगवान अगर लोगों को भगवान सफल किया है तो कभी न कभी वह दो मेरि देखेंगे, तो मैंने यही सोच के YouTube पे वीसिदेश अपना continue जारी रखे और पहले मैं सारी यूटूबर्स को मैंने देखा कि उनके हेटर्स भी होते हैं बहुत सारी सपोर्टर्स भी होते हैं तो मुझे अपने हस्बेंट के पास तो मैं सोचा चलो ब्लॉग भी बनाती हूं क्योंकि मेकप वीडियो के जो सामान होते हैं आप भी जानते होंगे मेकप में बहुत सारा सामान यूज होता है ब्रस होता है मेकप के किट होते हैं बहुत सार चीज होते हैं तो वह सब चीजे मेरे पास है मैंने जब माईके में ब्लॉग स्टार्ट किया मतलब माईके में यूटूब से मेकप का मतलब स् लेकिन जब मैं इधर आ गई ना तो इधर मेरे पास वो सारी चीजे नहीं है मैं आई थी इधर ट्रीट्मेंट के लिए डॉक्टर को दिखाने ऑपरेशन के लिए उसके बाद फिर मुझे अचानक से रुखना पड़ा क्योंकि इधर आने के बाद मेरा डायसीस स्टार्ट हो तो अभी मुझे इधर रुखना पड़ा तो इसलिए मेरे पास कोई दूसरा ओप्सन नहीं था कि मैं क्या करूँ इधर मेरा टेट्सान हो रहा था कि मैं अगर वीडियो को कांटीनियू नहीं रखूंगी तो मेरा चैनल बंद हो सकता है मुझे एक मैंने डेड़ साल इस पे पर मिलता है उतना रिस्वांस मुझे रेस्पी पर नहीं मिलता है तो इसलिए मैंने फिर से ब्लॉग को भी स्टार्ट किया इसलिए मेरे चैनल करना मेकप का भी है ब्लॉग भी है रेसिपी भी है जब मैं उधर जाओंगे अपने मतलब मायके की तरफ तो मैं वह सारी चीज कि यूटिवर रवात वो किया जिसके लिए मैं तहे दिल से उनका धन्यवाद करूँ तो भी बहुत कम होगा क्यूंकि मैंने बहुत सारे यूटूबर से बहुत बड़े-बड़े यूटूबर से मैंने हैं अपने लिए लेकिन किसी ने भी मेरी हैल्फ नहीं की कल्पना जी वो कुछ ना कुछ अपने बच्छों से बात भी करती है Azas अपने बचों को नियुक्ट कुछ सिख रहती हैं यह सब चीजे मुझे मतलब मotईवेट करता हूं इनकी वीडियो को मुझे हमेशा इंदिजार रहता है मैं देखती हूँ और हमेशा मतलब उनकी वीडियो को देखती उ लाइक करती आफ मुझे सच में उनका वीडियो बहुत अच्छा लगता मतलब बाइनेचर वह बहुत अच्छी है तो बस यही कहना था कि तहे दिल से मैं कलपना जी का दरनिवाद करती हो कि उन्होंने मेरे लिए अपने चैनल पर रिक्वेस्ट किया बात किया इसके लिए मैं उनका कितना भी शुक्रियादा करूं तो वह भी कम है बाकि आप लोग अगर जो मेरे सब्सक्राइबर मेरे चैनल को देखते हों वह प्लीज आप उनके भी चैनल पर विजिट करिए उनके भी चैनल को सपोर्ट करिए वह और आगे जाए क्योंकि वह नेचर की बहुत अच्छी लेडिया उ उनको सपोर्ट मिलना ही चाहिए क्योंकि हर कोई आजकल अंजान लोगों की हल्फ नहीं करता जिसके बारे में ना जाने लेकिन उन्होंने पहली बार ही मतलब मेरे लिए इतना किया तो बस यही कहना था मुझे आज के वीडियो में अगर वीडियो बहुत लेंती हो गया झाल